हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एकदम चटपटा और टेस्टी सा नाश्ते की रेसिपी। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो एक पैन ले लिया है हमने और पैन में हम डाल देंगे दो कप पानी। उसके बाद हम इसमें आधी चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे, आधी चम्मच हम नमक डाल लेंगे। तो आप चाहें तो चिली फ्लेक्स की जगह आप लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। उसके बाद एक चम्मच तेल डाल लेंगे। तो तेल में सरसों का तेल छोड़ के कोई सा भी तेल डाल सकते हैं। तो इसको मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा और गैस को मीडियम पे कर देंगे और इस पर हल्का उबाल आने लग गया है। उसके बाद हम एक कप सूजी इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके। तो गैस को लो पे रखेंगे और लो फ्लेम पे इसका बढ़िया सा एकदम सॉफ्ट सा डो बना लेंगे। तो सूजी को बिल्कुल भी छोड़ेंगे नहीं इसमें ऐसे ही, तो इसको मिक्स करते रहेंगे, नहीं तो इसमें गुठलियाँ हो जाएंगी। तो ऐसे ही चलाते रहेंगे और बहुत ही जल्दी ये डो बन के तैयार हो जाएगा। तो बहुत ही जल्दी ये नाश्ता बन के तैयार हो जाता है और एकदम टेस्टी लगता है खाने में। और ये बगैर तेल का है, तो इसे आप बच्चों के लिए या फिर अपने लिए कभी भी हल्की फुल्की भूख हो तो आप 10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं इस नाश्ते को। तो ये आप देखिए बिल्कुल दो, दो मिनट भी नहीं लगते हैं और ये डो बन के बढ़िया सा तैयार हो जाता है। तो इसको थोड़ा सा और हम ऐसे पलट पलट के, तो ये बन के बिल्कुल तैयार हो गया। गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख लेंगे। तो एक बाउल ले लिया हमने, तो इसमें थोड़ा फैला के इसे रख देते हैं। तो जब तक ये ठंडा होएगा तब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे। तो ये हमने लिया है एक टुकड़ा अदरक का है, पाँच छः लहसुन की फली है और तीन चार मिर्ची हैं। तो इनको हम थोड़ा मोटा मोटा कूट लेंगे इस पर। तो आप चाहें तो मिक्सी के जार पे भी इसको हल्का दरदरा सा वो कर सकते हैं, ग्राइंड कर सकते हैं। तो इसको ऐसे करके और थोड़ा मोटा ही रखेंगे। तो ये आप देखिए हमने कूट के इसे बिल्कुल तैयार कर दिया। तो ऐसे ही हमें चाहिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको साइड में रखेंगे और दो उबले हुए आलू हमने लिए हैं, तो इन्हें आलूओं को हम अच्छे से मैश कर लेंगे। तो इसमें कोई भी गुठली ना रहे, इसलिए हम इस तरीके से, आप चाहें तो कांटे से भी इसे मैश कर सकते हैं। तो ऐसे करके आलू अच्छे से उबला हुआ होना चाहिए और ठंडा आलू नहीं होना चाहिए कि ज़्यादा ठंडा हो, थोड़ा गर्म गुनगुना सा आलू हो तो बढ़िया सा मैश हो जाता है। तो ये आलू को हमने मैश कर लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हमने दो चम्मच तड़का पैन पे तेल गरम किया था, तो इसमें थोड़ा जीरा डाल लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें ये राई डाल लेंगे, थोड़ा कड़ी पत्ता डाल लेंगे, थोड़ी सी हमने हींग डाली है इसमें और इसको थोड़ा चटकने देंगे।
तो हल्का सा ऐसे हिलाते हुए और इसको थोड़ा सा कलर आने तक, उसके बाद जो हमने अदरक का लहसुन मिर्ची को जो कूटा था उसको हम डाल देंगे इसी में और एक चुटकी हल्दी पाउडर डाल लेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ी देर इसको ऐसे ही चला लेंगे, ये बढ़िया सा तड़का एकदम तैयार हो जाएगा। तो ये आप देखिए बढ़िया सा तैयार हो गया है। उसके बाद इसे आलू में डाल देंगे। तो ये आलू में डाल दिए। उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक हमने सूजी में भी डाला है, इसलिए थोड़ी कम ही रखेंगे। थोड़ा सा हम लाल मिर्ची पाउडर इसमें डाल रहे हैं और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो ऐसे करके और इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेते हैं ताकि ये तड़का भी जो आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप चाहें तो हाथ से भी इसे मिक्स कर सकते हैं। तो ऐसे करके चलाते हुए और इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। तो इस तर, इस तरह से अगर आप इस नाश्ते को बनाएंगे तड़का लगा के तो बहुत ही टेस्टी ये स्टफिंग बन जाती है। तो एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसको हम साइड में रख लेते हैं। और जो सूजी हमने ठंडा करने के लिए रखा हुआ था तो उस हाथों पे हल्का सा तेल लगा लेंगे और इसको थोड़ा बढ़िया करके मसल लेंगे। ऐसे करके जैसे हम आटे का डो लगाते हैं बिल्कुल ऐसे ही मसल लेंगे बढ़िया सी करके। तो ये आप देखिए बढ़िया सा डो बन के तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा डो ले लेंगे। जितना हम रोटी के लिए लेते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे और इसको ऐसे करके और गोल कर लेंगे, लोई बना लेंगे। तो ये लोई बन गई है। तो इसको हथेली पे रख के और ऐसे चपटा कर लेंगे। तो सूजी काफ़ी सॉफ्ट होती है तो इसको बेलने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे करके और थोड़ी किनारियों से भी इसे पतला कर लेंगे। तो ऐसे हथेली से करेंगे तो एकदम से बढ़िया सा हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो स्टफिंग हमने आलू की बनाई है उसको हम एक एक चम्मच इसमें रखेंगे और इसको बंद कर लेंगे ऐसे करके। तो इसको स्टफिंग को थोड़ा अंदर को कर लेंगे और इसको ऐसे सारा इकट्ठा करके और इसे एक ही जगह पे ऐसे दबा देंगे थोड़ा सा। तो ये आप देखिए बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। सूजी है तो काफ़ी सॉफ्ट होती है, तो इसलिए इसको जैसे भी आप बनाना चाहो वैसे ही बन जाती है। तो इसको थोड़ा गोल कर लेंगे। तो ये आप देखिए ऐसे ही हम सारा बना लेते हैं। तो ये सारे ही बना के हमने तैयार कर दिए हैं। तो उसके बाद चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस में हमने एक कढ़ाई में पानी रखा हुआ है। तो दो कप पानी हमने रखा है। ये स्टैंड रख देंगे, उसके ऊपर हम जाली रख रहे हैं और जाली पे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ऐसे ब्रश से, ताकि जो नाश्ता हम रखेंगे वो चिपके ना इस पे। तो ऐसे करके और पूरे जाली पे ये तेल लगा लेंगे थोड़ा थोड़ा। उसके बाद एक एक करके हम इसे रख देंगे।
और गैस को मीडियम पे कर लेंगे हम। और मीडियम फ्लेम पे ही हम इसको 10 से 12 मिनट के लिए अच्छी सी भाप लगा लेंगे। तो ये पूरे रख दिए हैं हमने, इसको ढक लेते हैं और 10-12 मिनट के बाद ही हम इसे खोलेंगे। तो ये 10-12 मिनट हो गए हैं, ये अच्छे से पक गए हैं। उसके बाद गैस को बंद कर देते हैं और इसको थोड़ा ठंडा होके निकालेंगे हम। तो हमने उसे ठंडा होने रख दिया है और गैस में हमने पैन रख दिया है। तो पैन में हम क्या करेंगे, थोड़ा तेल डाल लेंगे। तो तीन छोटी चम्मच हम इसमें तेल डाल रहे हैं। आप चाहें तो इससे कम तेल में भी आप इसे फ्राई कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे और आधी चम्मच हम इसमें ये राई डाल रहे हैं। तो इसको थोड़ा चटकने देंगे, ऐसे चला लेंगे। गैस को लो पे ही रखेंगे, गैस को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा हम ये कश्मीरी लाल मिर्च डाल रहे हैं ताकि कि हमारा जो नाश्ते का कलर है वो बढ़िया सा आ जाए। तो ऐसे करके हमने पूरे पैन में फैला दिया इसको और गैस को लो पे रखते हुए एक एक नाश्ते को हम इसमें रख देंगे। तो ऐसे करके और लो फ्लेम पे ही हम अच्छे से इसे सेक लेंगे। एक दो बार पलट पलट के सेकेंगे। तो एक ही बार में सारा ही आ गया है। तो उसके बाद हम थोड़ी देर इसे बनने देंगे एक साइड से और उसके बाद बिल्कुल धीरे से ही इसे पलटेंगे क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट है ये। तो ऐसे ही करके और एक दो बार इसे उलट पलट करके और अच्छा सा सेक लेंगे। तो अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो ये आप देखिए कितना बढ़िया सा कलर इसमें आ रहा है। तो ऐसे ही करके दूसरी साइड से भी इसे सिकने देते हैं। तो ये दूसरी साइड से फिर से हमने पलट लिया था इसको। तो थोड़ा सा हम इसमें चिली फ्लेक्स डाल लेंगे, हल्का सा डाल रहे हैं और थोड़ा धनिया की पत्तियाँ डालेंगे इसके ऊपर, तो देखने में भी बहुत ही सुंदर लगेगा ये। तो ऐसे करके धनिया की पत्तियाँ डाल लेंगे और ये बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये आप देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। तो अब हम इसे सारे ही नाश्ते को निकाल लेंगे। तो ये आप देखिए हमारा पूरा नाश्ता बनके तैयार हो गया है। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताएँ कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। तो आप इसे सॉस के चटनी के साथ खाइएगा। Thank you.